दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से घर बैठे ही एक निवास प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत से ऐसे काम होते हैं जिनमें हम लोगों को निवास प्रमाण पत्र की आवश्यकता पड़ती है। तो अब आप लोगों को इसे बनवाने के लिए कहीं पर भी जाना नहीं पड़ेगा। आप लोग घर बैठे ही मात्र पंद्रह रुपए में अपने निवास प्रमाण पत्र को बना सकते हैं। जब आप लोग यहाँ से इसे अप्लाई कर देंगे, इसके बाद दोस्तों आपका जो निवास प्रमाण पत्र है वह सात से पंद्रह दिनों के अंदर ही बनके तैयार हो जाएगा और इसके बाद आप लोग इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आप लोगों को ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के लिए किस तरह से आप लोगों को अप्लाई करना है, कौन सी वेबसाइट पर जाना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। और साथ ही मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा कि इसमें आपके कौन-कौन से दस्तावेज लगने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको ई डिस्ट्रिक्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है और इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिटीजन लॉगिन ई साथी, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना user ID, password, captcha code fill करके सबमिट करेंगे। लेकिन अगर आपके पास यूजर आईडी नहीं है तो आपको न्यू यूजर आईडी को क्रिएट कर लेना है, जिसके लिए आपको नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को लॉगिन आईडी टाइप करनी है। लॉगिन आईडी आप अपनी मर्जी से बना सकते हैं, अगर वह अवेलेबल होगी तो उपलब्धता की जांच करें वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपको पता चल जाएगी। अगर अवेलेबल नहीं है तो आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ चेंज कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आवेदक का नाम फिलअप करना है, यहाँ पर जन्मतिथि, इसके बाद यहाँ से आपको लिंक सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आप लोगों को कंप्लीट एड्रेस फिल करना है, यहाँ पर आपको एरिया का पिन कोड डालना है, इस लिस्ट में से आपको जिला सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। मोबाइल नंबर को एंटर करने के बाद अगर ईमेल आईडी है तो डाल सकते हैं, नहीं है तो आपको खाली ही छोड़ देना है। इसके बाद इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिल करना है और सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आप लोगों को फिलअप करना है और साथ ही आप लोगों को एक न्यू पासवर्ड को भी क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपको पासवर्ड को चेंज करना है और न्यू पासवर्ड को बना लेना है। अगर आप लोगों को यूजर आईडी बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो इस रिलेटेड मैं ऑलरेडी अलग से एक वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जब आपकी यूजर आईडी कंप्लीट बन जाए, इसके बाद आप लोगों को उसी यूजर आईडी को यहाँ पर डालना है, यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम इस वाले बॉक्स में फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद इसका डैशबोर्ड आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर जितनी भी सर्विसेज हैं सभी सर्विसेज आप लोग देख सकते हो। अब हमें यहाँ पर एक निवास प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई करना है, तो यहाँ पर आवेदन पत्र वाले ऑप्शन में ही नीचे की साइड में आपको निवास प्रमाण पत्र का एक ऑप्शन देखने को मिल, मिल जाएगा, तो यहीं पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो निवास प्रमाण पत्र बनाने का पूरा फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है कि आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं या फिर नगरीय क्षेत्र में।
इसके बाद यहाँ पर आपको प्रार्थी का नाम हिंदी में टाइप करना है, जिसके भी नाम से आप निवास प्रमाण पत्र बनाना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पर हिंदी में टाइप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर इंग्लिश में नेम को टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को पिता, पति या फिर संरक्षक का नाम टाइप करना है। यहाँ पर आपको माता का नाम टाइप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर इस कैलेंडर के माध्यम से डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको जन्म स्थान टाइप करना है। जन्म स्थान में आप लोग अपने विलेज, तहसील या फिर डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल सकते हैं। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर पता एंटर करना है। पता में सबसे पहले मकान नंबर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर मोहल्ले का नाम और यहाँ पर आप लोगों का जो जिला है वह पहले से ही सिलेक्ट रहेगा। पहले से इसलिए सिलेक्ट रहेगा क्योंकि जब आपने यूजर आईडी बनाते समय जो भी डिस्ट्रिक्ट दिया था वही डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर तहसील का नाम सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को अपना थाना सेलेक्ट करना है और इसके बाद आपको ग्राम का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है निवास की अवधि, यानी कि आप जहाँ कहीं पर भी रहते हैं तो वहाँ पर आप जन्म से रह रहे हैं या फिर आप लोग कितने वर्षों से रहते हैं। तो अगर आप जन्म से ही रहते हैं तो आपको इसी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट रहने देना है और अगर आप लोग कुछ वर्षों से रहते हैं तो आपको यहाँ पर वर्ष वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके यहाँ पर वर्ष एंटर कर देना है कि आप पाँच साल से रहते हैं, दस साल से। इसके बाद यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र बनवाने की आवश्यकता, यानी कि आप लोग इस निवास प्रमाण पत्र को क्यों बनवा रहे हैं तो वो रीज़न आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या इससे पहले निवास प्रमाण पत्र जारी हुआ है या फिर नहीं। अगर आपने पहले निवास प्रमाण पत्र बनवाया था और आपके पास निवास प्रमाण पत्र है तो आप हाँ करेंगे, अगर नहीं है तो आपको नहीं वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट रहने देना है। यहाँ पर आवेदन शुल्क का भुगतान कर दिया है या फिर नहीं, तो हमने अभी नहीं किया तो नहीं वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर राशन कार्ड संख्या, परिवार आईडी, तो आपको यहाँ पर अपने राशन कार्ड नंबर को एंटर करना है या फिर आपको अपनी परिवार आईडी को एंटर कर देना है। यहाँ पर आप लोगों को कुछ डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने पासपोर्ट साइज के एक फ़ोटो को अपलोड करना है। इसके बाद यहाँ पर स्व प्रमाणित घोषणा पत्र को अपलोड करना है और इस घोषणा पत्र का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप लोग वहां से डाउनलोड करके फॉर्म को फिलअप करके यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को अपने राशन कार्ड की या फिर बिजली बिल की छाया प्रति अपलोड करनी है। अगर राशन कार्ड नहीं है तो आप लोग अपने बिजली बिल का फोटो खींच करके यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको वोटर कार्ड, पहचान पत्र की छाया प्रति अपलोड करनी है और यहाँ पर वोटर कार्ड मैंडेटरी नहीं है, अगर नहीं है तो आप लोगों को इसे ऐसे ही छोड़ देना है और अन्य वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर आधार कार्ड को अपलोड करना है। अन्य वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप लोगों को आधार टाइप कर देना है और इसके बाद आप लोगों को चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपका आधार कार्ड जहाँ कहीं पर भी रखा है उसको सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सभी डॉक्यूमेंट्स को मैंने अपलोड कर दिया है और डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करते टाइम आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे तो आप फोटो अपलोड करेंगे तो उसका साइज मैक्सिमम 50 के बी होना चाहिए, इससे ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। इसी के साथ और जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उनका साइज 100 के बी मैक्सिमम होना चाहिए। अब फोटो या फिर डॉक्यूमेंट का साइज किस तरह से कम करना है तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को आप लोगों को अच्छी तरह से इस फॉर्म में फिलअप कर देना है और इसके बाद आप लोगों को दर्ज करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही दर्ज करें वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके फॉर्म का प्रीव्यू कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आपका फोटो आ जाएगा और इसी के साथ यहाँ पर आप लोगों की और भी सभी कुछ डिटेल आ जाएगी जो कुछ भी आपने फॉर्म में फिलअप किया था। इसके बाद यहाँ पर आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए हैं वो आ जाएंगे और आप लोग चाहें तो इसका एक प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रिंट करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अगर सब कुछ सही है तो आपको सेवा शुल्क भुगतान के लिए यहाँ क्लिक करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको पंद्रह रुपये का पेमेंट करना है, जिसके लिए प्रोसीड विद पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद पेमेंट पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग net banking, UPI, QR, debit card के माध्यम से भी पेमेंट करना चाहते हैं तो जिसके भी माध्यम से आप पेमेंट करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करेंगे और मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर पंद्रह रुपए की पेमेंट को कंप्लीट करना है। अब जैसे ही आपकी पेमेंट कंप्लीट हो जाएगी इसके बाद आप लोगों को पेमेंट की एक स्लिप भी जनरेट हो जाएगी। अगर आप लोगों को पेमेंट स्लिप नहीं मिलती है तो आपको यहाँ पर रसीद की प्रतिलिपि वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों को आवेदन पत्र संख्या एंटर करनी है और सुरक्षित करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप यहाँ पर जनरेट हो जाएगी। और इसके बाद आपको क्या करना है, एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आवेदन की सूची, तो इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप लोगों ने इस आईडी के माध्यम से जितने भी आवेदन किए होंगे सभी आवेदन की सूची यहां पर आ जाएगी और पेमेंट का स्टेटस यहां पर आ जाएगा। जब तक आप पेमेंट कंप्लीट नहीं करेंगे यहां पर लिख के आता रहेगा applied but payment not done. और जैसे ही आप पेमेंट कंप्लीट कर देंगे इसके बाद यहाँ पर आपका जो फॉर्म है वह आगे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि आप लोगों को इसका स्टेटस किस तरह से चेक करना है कि आपका जो भी सर्टिफिकेट है वह अभी तक बना है या फिर नहीं बना है और किस तरह से आप लोग इस वाले सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा निस्तारित आवेदन, तो इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कास्ट, इनकम, डोमिसाइल यानी कि जाति, आय, निवास तीनों ही ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो मान लेते हैं आपने यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई किया तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर कोई भी जाति प्रमाण पत्र आपका बना होगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और इसी तरह से इनकम सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और निवास प्रमाण पत्र भी आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगा। तो यहीं से आप लोग इसका स्टेटस वगैरह चेक कर सकते हैं।
और दोस्तों कई बार ऐसा होता है अगर आप लोगों का फॉर्म एक हफ्ता या फिर पंद्रह दिन से ज़्यादा लग जाता है और डॉक्यूमेंट बन के नहीं आता है तो आप लोगों को अपने एरिया के लेखपाल से कांटेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों आपका जो भी फॉर्म है वह उन्हीं के पास फॉरवर्ड किया जाता है और वह जब भी फॉर्म को वेरीफाई करके अप्रूव करेंगे तभी आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जब तक वहाँ से फॉर्म अप्रूव नहीं होगा तब तक आप लोग यहाँ से अपने फॉर्म को डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप वहाँ पर एक बार कॉन्टैक्ट कर लेंगे, इसके बाद आपका जो भी फॉर्म है वह अप्रूव हो जाएगा और यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही एक निवास प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं अब आप लोगों को सभी कुछ इन्फॉर्मेशन अच्छी तरह से समझ में आ चुकी होगी। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन या फिर सवाल है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।